अब हम बात करेंगे एक्जाम्पल नंबर 7.11 लिखा है एर रोड का बोल रहा है बोल रहा है कि अगर ये कोई रोड है तो इस रोड में एंड के about moment of inertia क्या होगा मतलब आप ये समझे कि जैसे एक रोड है रोड में आप देखिए इसके about moment of inertia पूच रहा है कि इसके about moment of inertia बताईए कितना होगा हमें देखिए इसमें पता होता है इस center के अबाउट moment of inertia और ये perpendicular होता है मतलब कुल मिला के ऐसे होता है तो इसके about moment of inertia हमें पता होता है वो moment of inertia हम लिख लेते हैं हम ऐसा मान लेते हैं कि वो i के बराबर था या यह था और इसका mass अगर m है इस rod का mass m और length l है तो i आता है ml square by 12 ठीक है center के about moment of inertia यह आता है अब हमें इसके about moment of inertia calculate करना है मतलब यह perpendicular है ठीक है तो देखे यह और यह दोनों एक दूसरे के parallel है और हम i dash बताना चाहते हैं या i dash हमसे पूछा है यही पूछा है तो हम i dash जब बताएंगे तो i dash is equals to लिखेंगे i plus अब देखे यह center पे center से इसकी दूरी अगर total length l है तो यहां से यह distance हमें मिलेगी l by 2 के बराबर यह मिलेगा ठीक है तो अब देखे पैरलल axis theorem यहां पर हम यूज करेंगे पैरलल axis theorem यह हम यूज करेंगे जब पैरलल axis theorem यूज करेंगे ml square by 12 प्लस यह आगया ml square by 4 ठीक है क्योंकि l by 2 का l square by 4 lcm लेंगे तो lcm आएगा 12 तो देखे यह वन टाइम तो 1 का multiply 12 से 12 में divide करेंगे वन टाइम वन का multiply करेंगे तो ml square प्लस 4 3 जा 12 तो 3 से multiply करेंगे तो यह आजाएगा 3 ml square तो देखे 1 और 3 यहाँ पे आजाएगा 4 ml square अपान में यह 12 है तो 4 3 जा 12 तो यह आगया ml square by 3 यह आगया तो यहाँ से i dash की जो value आई है वो i है ml square by 3 ठीक है मतला इसके about जो moment of energy मिलने वाला है वो मिलने वाला है ml square by 3 के बराबर ठीक है चलिए तो प्रोड़ प्रोड़ कर देखे